नमस्कार, मैं राजमोहन तिवारी, आप देख रहे हैं Bihari news. आपको मालूम ही होगा कि निर्वाचन आयोग ने महाराष्ट्र और हरियाणा विधानसभा के साथ ही बिहार में भी 21 अक्टूबर को समस्तीपुर संसदीय क्षेत्र, जो कि NDA एवं लोजपा सांसद माननीय स्वर्गीय रामचंद्र पासवान के निधन के बाद खाली हुई और उसके साथ ही 5 विधानसभाओं में भी उपचुनाव कराने की घोषणा की, जो कि किशनगंज, सिमरी समस्तीपुर, बेलहर, नाथनगर और दरौंधा है। ये सभी सीट मौजूदा विधायकों के सांसद बनने के बाद खाली हुई है। आइए जानने की कोशिश करते हैं कि मौजूदा राजनीतिक समीकरण एवं परिस्थितियों में कौन सा दल किस सीट पर चुनाव लड़ रहा है, किसने किसे किस सीट पर उम्मीदवार बनाया है, गठबंधनों की स्थिति क्या है और कौन किस सीट पर बढ़त बनाता दिख रहा है। पहले बात करते हैं समस्तीपुर संसदीय सीट की, जो कि अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित है। 2014 में आम चुनाव में जेडीयू का NDA से अलग होने पर और लोजपा का NDA गठबंधन से जुड़ने के बाद से ही ये सीट लोजपा के खाते में है और अब तक स्वर्गीय रामचंद्र पासवान वहां के सांसद थे। इस बात में कोई संशय नहीं था कि उनके निधन के बाद भी ये सीट लोजपा के खाते में ही रहेगी और ऐसा हुआ भी। NDA की तरफ से लोजपा ने इस सीट पर स्वर्गीय रामचंद्र पासवान के बेटे प्रिंस राज को उम्मीदवार बनाया है। देखा जाए तो महागठबंधन को तो पहले आरजेडी के एकतरफा फैसले कर 4 सीटों पर उम्मीदवार की घोषणा करने के बाद कांग्रेस ने भी सभी सीटों पर उम्मीदवार उतारने की घोषणा कर दी थी। पर कहा यह जा रहा है कि लालू यादव के बात करने के बाद कांग्रेस संसदीय सीट समस्तीपुर तथा एक विधानसभा सीट किशनगंज पर सहमत हो गई है। कांग्रेस 2014-19 के आम लोकसभा चुनाव में इस समस्तीपुर सीट पर दूसरे नंबर पर रही थी। 2014 में जहां उसके हार का अंतर 6,872 वोट था, वो 2019 में लगभग 2.5 लाख हो गया। महागठबंधन जो कि लगता है कि अब दो दलों का ही गठबंधन रह गया है, यहां से कांग्रेस ने डॉक्टर अशोक कुमार को ही फिर से उम्मीदवार बनाया है। अगर नजर डाला जाए पिछले कुछ चुनावों के वोटिंग पर तो 2019 में बीजेपी, जदयू, लोजपा के NDA गठबंधन को इस सीट पर 5,62,443 वोट मिले और महागठबंधन के कांग्रेस उम्मीदवार डॉक्टर अशोक कुमार को 3,10,800 वोट मिले, यानी NDA के उम्मीदवार के जीत का अंतर 2,51,643 वोट था। यहाँ पर एक और दिलचस्प बात यह है कि यहाँ नोटा को 35,400 लोगों ने दबाया और यह तीसरे स्थान पर रहा। अगर यहाँ पर जातीय गणित की बात की जाए तो यहाँ सर्वाधिक वोटर कुशवाहा समाज से आते हैं, जिनकी संख्या लगभग 4 लाख है। दूसरे नंबर पर पासवान, जिनकी संख्या 2.5 लाख है और तीसरे नंबर पर यादव, जिनकी संख्या 2.25 लाख है। अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित होने की वजह से इस सीट पर दलितों के वोट बढ़ जाते हैं और पिछड़े वर्ग की भूमिका निर्णायक हो जाती है। अगर इस सीट पर बढ़त की बात करें तो झुकाव NDA की तरफ ज़्यादा इसलिए है क्योंकि उसमें मौजूदा तीनों ही दलों का अपने वर्गों पर प्रभाव के साथ ही नीतीश और मोदी फैक्टर भी जुड़ जाता है।
हालांकि पिछले आम चुनाव को देखें तो जातीय समीकरण टूट चुके हैं, लेकिन उपचुनावों में जातीय गणित हमेशा से काम करते आए हैं, ये भी देखा गया है। यहाँ पर कुल आठ उम्मीदवार मैदान में हैं, जिसमें मुख्य मुकाबला NDA के प्रिंस राज और महागठबंधन के अशोक कुमार के बीच है। अब बात करते हैं बिहार विधानसभा उपचुनाव की। जाहिर बात है कि ये चुनाव 2020 के बिहार विधानसभा के सेमीफाइनल की तरह देखा जा रहा है। इनमें से चार जेडीयू के तो एक कांग्रेस के खाते में अब तक थे, यानी 2015 में साथ लड़े जेडीयू, कांग्रेस और आरजेडी के महागठबंधन को इन सभी सीटों पर जीत मिली थी, परंतु अब समीकरण पूरी तरह बदल चुका है। जेडीयू महागठबंधन छोड़ NDA में वापस आ चुकी है और लोकसभा चुनाव में उनके गठबंधन को बम्पर जीत भी मिल चुकी है। NDA में सीटों के बंटवारे को लेकर कोई रस्साकसी देखने को नहीं मिली, सिर्फ एक सीट दरौंधा के प्रत्याशी चयन को छोड़कर, वह भी केवल क्षेत्रीय स्तर पर। पांच विधानसभा के चुनावों में एक पर बीजेपी और चार पर जेडीयू उम्मीदवार उतार चुकी है। महागठबंधन, जिसमें राजद, हम, रालोसपा, कांग्रेस, वीआईपी शामिल हैं, में सीटों को लेकर बिखराव हो चुका है और दो सीटों Nathnagar एवं सिमरी बख्तियारपुर पर यह आमने सामने भी हैं। रालोसपा इस उपचुनाव में मैदान से बाहर है और किसी प्रकार की टिप्पणी करने से भी बच रही है। शायद वेट एंड वॉच उसके लिए ज़्यादा बेहतर भी है। आइए जानते हैं विधानसभा उपचुनाव की प्रत्येक सीट की स्थिति को। अगर बात किशनगंज विधानसभा की की जाए तो ये सीट कांग्रेस विधायक मोहम्मद जावेद के सांसद बन जाने की वजह से खाली हुई। उन्होंने 2015 में बीजेपी के स्वीटी सिंह को 8,609 वोटों से हराया था। किशनगंज में अगर वोटों की बात करें तो यहाँ पे लगभग 70 फीसदी मुस्लिम आबादी है और हमें ये याद रहना चाहिए कि यही एक संसदीय सीट है जिस पे महागठबंधन को लोकसभा में जीत मिली थी, क्योंकि अभी के समीकरण और 2015 के राजनीतिक परिस्थिति में अंतर है, इसलिए हमें थोड़ा पीछे चलना होगा जब जेडीयू और बीजेपी साथ थे, यानी 2010 में। 2010 विधानसभा में कांग्रेस ने अकेले चुनाव लड़ा और इस सीट पर उसके उम्मीदवार मोहम्मद जावेद को जीत भी मिली। हालांकि ये दूसरे नंबर पर रही बीजेपी उम्मीदवार स्वीटी सिंह से मात्र दो वोट ही ज़्यादा थे। आरजेडी और लोजपा ने सात चुनाव लड़ा और उनके उम्मीदवार तसीरुद्दीन को बाईस हज़ार चौहत्तर वोट मिले और वे तीसरे नंबर पर रहे। अगर बात की जाए सीट पर इस चुनाव के उम्मीदवार की, तो महागठबंधन के कांग्रेस से पूर्व विधायक और वर्तमान सांसद मोहम्मद जावेद की मां सईदा बानू मैदान में है। NDA से बीजेपी ने यहां से एक बार फिर स्वीटी सिंह को उम्मीदवार बनाया है। इस मुस्लिम बहुसंख्यक सीट पर महागठबंधन के लिए चुनौती ये है कि उसके अपने नेता Imran Alam भी बागी बन निर्दलीय मैदान में आ चुके हैं। साथ ही AIMIM भी चुनावी मैदान में आ चुकी है। उसने कमरुल होदा को यहाँ से उतारा है। AIMIM के लिए भी यहाँ पर चुनाव लड़ना आसान नहीं है। उसके भी पार्टी के तसीरुद्दीन बागी बन निर्दलीय चुनाव लड़ रहे हैं। काफ़ी सालों से इस सीट पर नजर गड़ाए बीजेपी के लिए ये सुनहरा अवसर माना जा रहा है कि वह ये सीट मुस्लिम वोटों के बिखराव में जीत सकती है। अगर सीट पर बढ़त की बात करें तो यहाँ पे लड़ाई 50-50 दिख रही है और अगर वोट का बंटवारा नहीं हुआ तो शायद महागठबंधन आगे भी निकल सकता है।
सिमरी बख्तियारपुर विधानसभा जो कि खगड़िया संसदीय क्षेत्र में आता है, क्योंकि यह सीट जेडीयू के पास है, इसलिए NDA से जेडीयू के अरुण यादव को उम्मीदवार बनाया गया है। महागठबंधन से आरजेडी ने जफर आलम को मैदान में उतारा है, परंतु महागठबंधन की चुनौती इसलिए और बढ़ गई है क्योंकि गठबंधन से नाराज वीआईपी प्रमुख मुकेश सहनी ने भी यहां से दिनेश निषाद को उम्मीदवार के रूप में उतार दिया है। 2015 में जेडीयू, कांग्रेस, आरजेडी ने गठबंधन कर इस सीट पर NDA के लोजपा उम्मीदवार यूसुफ सलाहुद्दीन को सैंतीस हजार आठ सौ छह वोटों से हराया। परंतु क्योंकि वर्तमान समीकरण बदल चुके हैं, जेडीयू बीजेपी के साथ है, इसलिए हमें यहाँ 2010 के चुनाव का भी जिक्र करना जरूरी है। 2010 में जेडीयू बीजेपी वाली NDA से जेडीयू उम्मीदवार अरुण कुमार ने कांग्रेस उम्मीदवार महबूब अली कैसर को 18,842 वोटों से हराया था एवं एलजेपी आरजेडी उम्मीदवार को सिर्फ इक्कीस हजार चार सौ चौंसठ वोट ही प्राप्त हुए। अगर इन समीकरणों को जोड़ा जाए तो कहा जा सकता है कि पलड़ा NDA का भारी दिख रहा है और क्योंकि महागठबंधन के दल एक दूसरे के आमने सामने हैं, NDA में सीट बंटवारे को लेकर कोई पेशोपेश नहीं था और उनके उम्मीदवार को भी इस वजह से बढ़त बनती दिख रही है। नाथनगर विधानसभा भागलपुर संसदीय क्षेत्र में आता है। यह सीट जेडीयू विधायक अजय कुमार मंडल के सांसद बन जाने की वजह से खाली हुई है। इस सीट पर 2005 से जेडीयू का कब्जा है और अभी भी जेडीयू NDA से अपना उम्मीदवार लक्ष्मीकांत मंडल को उतार चुकी है। समस्या महागठबंधन के लिए है क्योंकि महागठबंधन से और आरजेडी के एक तरफा फैसले से नाराज हम दल ने भी यहां से अजय राय को उतारा है। आरजेडी ने यहां से रूबिया खातून को उम्मीदवार बनाया है, यानी महागठबंधन अभी खुद से ही लड़ रहा है और सरकार से लड़ने के लिए शायद उसे अभी और दृढ़ शक्ति और थोड़े बड़े दिल की जरूरत है। 2015 में यहां से उस समय महागठबंधन में शामिल जेडीयू के प्रत्याशी अजय मंडल ने NDA प्रत्याशी और लोजपा उम्मीदवार अमर कुशवाहा को 7,825 वोटों से हराया था। अगर 2010 को देखा जाए तो जेडीयू बीजेपी गठबंधन से जेडीयू ने आरजेडी उम्मीदवार अबू कैसर को चार हजार सात सौ सत्ताईस वोटों से हराया। इस तरह अगर पुराने और नए सभी समीकरण जोड़कर देखें तो यहाँ लड़ाई दिलचस्प होने वाली है और यह कहना कि कौन किस पे बढ़त बना रहा है ये थोड़ा मुश्किल है। बेलहर विधानसभा बांका संसदीय क्षेत्र में आता है। इस सीट पर भी 2005 से जेडीयू जीत रहा है और फिर से गिरधारी यादव, जिनके सांसद बनने से यह सीट खाली हुई है, उन्हीं के भाई लालधारी यादव जेडीयू के प्रत्याशी होंगे। महागठबंधन से आरजेडी के पुराने नेता और इस सीट से पूर्व विधायक रामदेव यादव को एक बार फिर से उम्मीदवार बनाया गया है। वे 2015 में जेडीयू के महागठबंधन में शामिल होने की वजह से पिछले बार यहां से चुनाव नहीं लड़े थे, मगर उससे पहले वे आरजेडी से इस सीट पर चुनाव लड़ते आ रहे हैं। 2010 में भी जब जेडीयू और बीजेपी का गठबंधन था तब भी वही यहां से चुनावी मैदान में थे। उस समय जेडीयू के गिरधारी यादव ने उन्हें 7,616 वोटों से हराया था। ये यहाँ की लड़ाई किसके पक्ष में जाती है, ये अगले साल होने वाले विधानसभा चुनाव का भी बहुत कुछ रुख तय करेगा।
दरौंधा विधानसभा, जो कि सिवान संसदीय क्षेत्र में आता है, 2015 में महागठबंधन में शामिल जेडीयू की कविता सिंह ने बीजेपी के जितेंद्र सिंह को 13,222 वोटों से हराया था। चूंकि कविता सिंह अब सांसद बन गई हैं, इसलिए इस पर इस सीट पर चुनाव हो रहा है और जेडीयू NDA में वापसी कर चुका है और जेडीयू ने यहां से कविता सिंह के पति अजय सिंह को चुनावी मैदान में उतारा है। पर समस्या तब खड़ी हो गई जब उम्मीदवार के विरोध के नाम पर बीजेपी के नब के पूर्व उपसभापति करणजीत सिंह उर्फ ब्यास सिंह भी निर्दलीय मैदान में आ गए और उन्हें बीजेपी के पूर्व सांसद ओम प्रकाश सिंह ने भी समर्थन करने की बात कही है। महागठबंधन से उमेश सिंह को आरजेडी ने उम्मीदवार बनाया है। ये कहना थोड़ी जल्दबाजी होगी कि कौन यहाँ से बढ़त बना सकता है, क्योंकि व्यास सिंह को भी हल्के में नहीं लिया जा सकता और उनके उनको बीजेपी के क्षेत्रीय नेताओं का सहयोग भी है। अब देखना ये होगा कि व्यास सिंह के मैदान में आने से आरजेडी को कितना फायदा होता है और जेडीयू को कितना नुकसान, या निर्दलीय उम्मीदवार करणजीत सिंह उर्फ व्यास सिंह बाजी मारते हैं। बिहार उपचुनाव की गंभीरता को शायद महागठबंधन नहीं समझ पा रहा है और उसने इसे दो दलों की मिलीजुली प्रयोगशाला बना दिया है। वो इस बात को शायद नहीं समझना चाह रहा है कि जब एक ही गठबंधन के दल आमने सामने होंगे तो नुकसान तो दोनों ही का होगा। अब देखना होगा कि आगे की रणनीति इनकी क्या होती है, क्योंकि नामांकन वापस लेने की तारीख भी खत्म हो चुकी है। NDA निश्चित तौर पर मजबूत दिख रहा है, क्योंकि उनमें फिलहाल उपचुनावों को लेकर उतनी आपसी लड़ाई नहीं है और सभी दल संतुष्ट भी दिख रहे हैं। तथा दूसरी तरफ वो गठबंधन है जिसके सभी दल अपने ही महत्वाकांक्षा को पूरा करना चाहते हैं और शायद यही हाल रहा तो 24 अक्टूबर को आपको बहुत से राजनीतिक दल ईवीएम को दोष देते दिख सकते हैं। दोस्तों, आप देख रहे थे Bihari news. अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें एवं हमारे चैनल Bihari news को सब्सक्राइब करें। किसी भी अपडेट को तुरंत पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद।